Hello everyone, welcome to study editor तो आज किस वीडियो में हम अपना concept clear करेंगे biology के regarding हम यहाँ बात करेंगे biology के कौन कौन से branches होती हैं जिसको लेकि most of the time students confused रहते हैं parents भी confused रहते हैं कि biology की branches कौन कौन से होती हैं और आप अपने interest के साब से किस में जा सकते हो traditional education ले सकते हो professional education, vocational education ले सकते हो सबसे पहले हम बात करेंगे कि biology होता क्या है biology आपका science का ही branch होता है जिसमें आप living things के बारे में studies करते हो वो आपका biology होता जिसका main domain हो गया सबसे पहले जो term biology था उसको quaint क्या था ले मार्क ने and travy रेनम नाम के scientist ने क्या था जो हमारा word biology होता है वो दो word symbol के बना हुआ है Greek word होता है bio means life and logos means study कहें पर भी logos अगर आपको लिखावा दिखता है इसका मतलब होता है to study and the father of biology is Aristotle अब biology पर आते हैं biology जो होता है अगर आप zoology परते हो तो भी आप कह सकते हो कि आप biology परते हो botany परते हो तो भी कह सकते हो या microbiology परते हो तो भी आप कह सकते हो कि आप biology से associate हो biology के mainly three branch होते हैं main branches के बारे में अगर मैं बात करूँ तो botany, zoology and microbiology अब botany में आप पर होगे plant life के बारे में study of plants zoology में आप पर होगे study of animals and microbiology में आप पर होगे microorganism के बारे में तो botany जो है न फादर आफ botany थी ओ फ्रेस्टरस को कहते हैं and otherwise known as phytology and zoology जो होता है न they are also derived from two greek words zoon मतलब animal and मैंने जैसे की पहले बताया था अगर कहीं बर भी logos लिखा होता है उसका मतलब होता है to study तो father of zoology आरिस्टोटल है and microbiology में हम microorganism के बारे में पढ़ते हैं और father of microbiology लूइस पैशर है and father of biology हम theofrasyrus या theofrasyrus को कहते है तो इस तरीके से जो biology के जो domains है वो different है and इसके branches के बारे में देखा botany zoology microbiology जो botany के students होते हैं उनको plant के बारे में पढ़ना अच्छा लगता है तो वो botany select करते हैं जिनको animal physiology animal से related चीज़े अच्छी लगती है वो zoology पढ़ते हैं जिनको tiny organism के बारे में पढ़ना पसंद होता है वो microbiology लेते हैं तो अगर आप microbiology उसे expect करोगे कि they know all the things about the botany तो ये possible नहीं है because ये हमारा अलग branch है botany है तो botany के बारे में आप इसमें plant life के बारे में algae हो गया, fungi हो गया endo, bryophy, gymnosperm, angiosperm, trees हो गया, phorns हो गया, sherps हो गया, aquatic plants हो गया, मतलब जो हमारे earth पे overall जितने भी flora present है आपको इसके बारे में पढ़ना पढ़ता है phornology में आपको फोना के बारे में पढ़ना पढ़ेगा means कि plant animals के बारे में पढ़ना होगा animals है, कि अतने तरीके के animals होते हैं mammals हो गया, reptiles हो गया जो भी उनसे associated disease है हर एक चीज़ आपको zoology में पढ़ना होता है लेकिन हाँ एक basic knowledge आपको हर एक subject का होना चाहिए थोड़ा थोड़ा बर deep में अगर बात करो अगर depth में आपको knowledge लेना है तो आपका जो field होता हूँ काफी narrow हो जाता है तो आपको इस चीज़ में knowledge गेन करना असान हो जाता है तो आप जोलोजी पढ़ोगे अगर आपको animal में interest है अनिमल से related जो भी चीज़े हैं उसमें अगर interest है तो आप जोलोजी के तरफ जाओगे and microbiology जैसे कि मैंने बताया अगर आपको microorganism के बारे में पढ़ना पसंदे तो आप microorganism के बारे में पढ़ना होगे microbiology से तो यह हमारे biology के branches है science के भी branches के बारे में बात करेंगे तो overall देखा जाए तो science में ही आपका biology आएगा लेकिन biology भी आपका divided है three branches में तो I hope आपको यह video अच्छे लेगी हो